नमस्कार everyone, welcome to NEET GURU classes. तो आज जो यूनिट शुरू करने जा रहे हैं हम, इसका नाम है बायोटेक्नोलॉजी और इसमें दो चैप्टर है, ठीक है। छोटी सी यूनिट है, सिर्फ दो ही चैप्टर है। पहले चैप्टर का नाम है बायोटेक्नोलॉजी प्रिंसिपल एंड प्रोसेसेस, दूसरे चैप्टर का नाम है बायोटेक्नोलॉजी एंड इट्स एप्लीकेशन। तो आज हम पहला चैप्टर पढ़ेंगे और पहले चैप्टर में बेसिकली बताया जाता है कि आपको कि बायोटेक जो है क्या होता है और बायोटेक में क्या-क्या प्रोसेसेस होती हैं। दूसरे चैप्टर में आपको बायोटेक का एप्लीकेशन बताया जाता है, यानी बायोटेक को हम रियल लाइफ में कहाँ यूज करते हैं ये बताया जाता है, ठीक है। तो शुरू करते हैं पहले चैप्टर से। तो आ जाते हैं सबसे पहले डेफिनेशन पे। अच्छा, एक चीज मैं आपको बताऊंगा कि जो बायोटेक चैप्टर है ये छोटा चैप्टर है लेकिन समझने लायक चैप्टर है, तो आप अच्छे से समझ के पढ़िएगा। अगर आपको समझ में आएगा तो आपको काफी इंटरेस्ट भी आएगा इस चैप्टर में, ठीक। तो बायोटेक्नोलॉजी क्या होता है? Integration of natural science and organism, cells, parts and molecular analogue for product and services. Integration मतलब होता है जोड़ना। हम क्या जोड़ रहे हैं? साइंस को जोड़ रहे हैं किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म के साथ, किसी लिविंग सेल के साथ। जो ऑर्गेनिज्म या फिर सेल है उसका कोई पार्ट है तो उसके साथ, किसी मॉलिकुलर एनालॉग के साथ। मॉलिकुलर एनालॉग मतलब क्या होता है? मान लीजिए हमारे पास एक सेल है, इस सेल में कोई प्रोटीन है, कोई एंजाइम है। जब हम उस प्रोटीन या एंजाइम को यूज करते हैं तो हम मॉलिकुलर एनालॉग बोलते हैं, ठीक है। For product and services, product और सर्विस के लिए। तो यही होता है बायोटेक। बेसिकली हम साइंस को जोड़ते हैं किसी लिविंग के साथ, ठीक। अब ये जो डेफिनेशन है ये किसने दी थी? ई एफ बी ने, यानी यूरोपियन फेडरेशन ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ने ये डेफिनेशन दी थी। ई एफ बी का फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा, कभी-कभी पूछा जाता है, ठीक। अब आते हैं सेकंड पॉइंट पे। NCERT लिखता है कि जो हमारी मॉडर्न बायोटेक है, यानी इस समय जो बायोटेक्नोलॉजी है काफी अच्छी है, ये दो चीजों की वजह से है, जेनेटिक इंजीनियरिंग और बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग। जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या होता है? हम किसी भी जीन को काट सकते हैं, उस, अ, जीन को एक सेल से निकाल के दूसरे सेल में डाल सकते हैं, रिकॉम्बिनेंट डीएनए बना सकते हैं। ये सारी चीजें होती हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर, ठीक। बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग क्या होती है? हम एक स्टेराइल एनवायरनमेंट क्रिएट कर सकते हैं। मान ली-, मान लीजिए हमारे पास एक इतनी बड़ी प्लेट है, अब इस प्लेट में हम, अ, जेनेटिक इंजीनियरिंग करके कोई बैक्टीरिया रखे हैं। अब हम चाहते हैं कि उसमें कोई किसी तरह का इन्फेक्शन ना हो, यानी उस प्लेट में किसी तरह का बाहर का कोई वायरस ना आए, कोई बाहर का बैक्टीरिया ना आए, और वो जो प्लेट है उसमें जो बैक्टीरिया हम चाहते हैं सिर्फ वही ग्रो करें। तो उसके लिए बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग आती है। हम एक ऐसा एनवायरनमेंट बना देते हैं, एक स्टेराइल एनवायरनमेंट, जिसमें सिर्फ वही बैक्टीरिया होगा या फिर वही ऑर्गेनिज्म होगा जो हम चाहते हैं, किसी तरह कोई इन्फेक्शन नहीं होगा, यानी एक इन्फेक्शन फ्री एनवायरनमेंट होगा। तो ये होता है बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग, ठीक। फिर है, अ, क्लोनिंग, एक वर्ड है NCERT ने दिया है क्लोनिंग। क्लोनिंग मतलब होता है making multiple copies of DNA, DNA की कई सारी कॉपी बनाना, इसे क्लोनिंग कहते हैं, ठीक है। आगे ये वर्ड फिर आएगा भी। अब आते हैं रिस्ट्रिक्शन एंजाइम पे। रिस्ट्रिक्शन एंजाइम जो है इसको रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस भी कहते हैं। ये एक तरह का न्यूक्लियस है। जो एंजाइम होते हैं इनके अलग-अलग टाइप्स होते हैं, तो जो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम है ये एक तरह का न्यूक्लियस है।
अब न्यूक्लियस भी दो तरह के होते हैं, एक्सोन्यूक्लियस और एंडोन्यूक्लियस। जो एक्सोन्यूक्लियस होते हैं, अच्छा न्यूक्लियस का काम जो है, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम का काम जो है वो है कि डीएनए को काटना, ठीक है। अब जो एक्सोन्यूक्लियस है वो क्या करेगा, कट डीएनए फ्रॉम एंड, जो डीएनए होगा उसको एंड से काटेगा। मतलब मान लीजिए ये डीएनए है, अब जो एक्सोन्यूक्लियस है, एक्सोन्यूक्लियस या फिर यहाँ से काटेगा या फिर यहाँ से काटेगा, बीच में नहीं काटेगा कहीं पे, किसी एक एंड से काटेगा एक्सोन्यूक्लियस। जो दूसरा एंडोन्यूक्लियस, एंडोन्यूक्लियस क्या है, cut at specific position within DNA. जो एक्सोन्यूक्लियस होता है वो डीएनए के अंदर किसी एक स्पेसिफिक पोजीशन पे कट करता है, ठीक। तो ये दोनों डिफरेंस है, थोड़ा सा मैं छोटा कर दूं, अब दिख रहा होगा आपको अच्छे से। एक्सोन्यूक्लियस जो है डीएनए को एंड से काटता है, बाहर से काटता है। एंडोन्यूक्लियस जो है डीएनए के अंदर किसी स्पेसिफिक पोजीशन पे विद इन डीएनए, यानी डीएनए के अंदर काटता है, ठीक। अब पहला रिस्ट्रिक्शन एंजाइम जो था वो हिन डी टू था, इसको इस तरह पढ़ते हैं हिन डी टू, ठीक। तो हिन डी टू पहला रिस्ट्रिक्शन एंजाइम था। अब एट प्रेजेंट 900 restriction enzyme are known, इस समय लगभग 900 रिस्ट्रिक्शन एंजाइम हम जानते हैं जो कि लगभग 230 बैक्टीरिया से अलग किए गए हैं, 230 स्ट्रेन्स ऑफ बैक्टीरिया। स्ट्रेन मतलब समझिए वैरायटी, जैसे एनिमल्स के लिए हम यूज करते हैं अलग अलग वैरायटी के एनिमल, वैसे बैक्टीरिया जो होते हैं अलग अलग स्ट्रेन के होते हैं, ठीक है। तो 230 स्ट्रेन्स ऑफ बैक्टीरिया, 230 अलग अलग बैक्टीरिया से हमने लगभग 900 रिस्ट्रिक्शन एंजाइम निकाले हैं, ठीक। अब जो नेमिंग होती है वो कैसी होती है, NCERT ने एक एग्जांपल देके बताया इको आर वन। अब इसमें नेमिंग देखिए, जो पहला वर्ड है वो जीनस को शो करता है जो कि इसर्सिया, और दूसरा तीसरा वर्ड जो है सी ओ, ये शो करता है स्पीसीज को है जो कि कोलाई है, ठीक। तो आपने सुना होगा ई कोलाई, ई कोलाई का पूरा नाम होता है एसर्सिया कोलाई, ठीक। तो ई जो है वो है इसर्सिया, सी ओ कोलाई है, यानी पहला वर्ड जीनस को, दूसरा स्पीसीज को। तीसरा वर्ड शो करता है ये स्ट्रेन को, चौथा वर्ड सॉरी चौथा वर्ड शो करता है स्ट्रेन को। स्ट्रेन मतलब अभी मैंने बताया कि वैरायटी अलग अलग, और जो ये वन टू लिखा रहता है आगे नम, नंबर में, रोमन नंबर में, जैसे यहाँ पे वन लिखा है, यहाँ पे टू लिखा है, ये शो करता है order in which it is isolated, मतलब किस नंबर पे आइसोलेट किया गया। मान लीजिए एक बैक्टीरिया उस पर दूसरे नंबर पे कोई रिस्ट्रिक्शन एंजाइम आइसोलेट किया गया तो उसके नाम के आगे टू लिखा रहेगा, तीसरे नंबर पे जो आइसोलेट किया गया उसके नाम के आगे थ्री लिखा रहेगा, इस टाइप से, ठीक है। तो ये नेमिंग का तरीका था। अब आते हैं यहाँ पे, जो पहला आर डी एन ए था, आर मतलब होता है रिकॉम्बिनेंट डीएनए, जो पहला आर डी एन ए था ये 1972 में क्रिएट किया गया दो साइंटिस्ट के द्वारा, जो कि थे कोहेन और बोयर। तो कोहेन और बोयर ने 1972 में पहला रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया, और इन्होंने कैसे बनाया, इन्होंने एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन लिया, इस जीन को लिंक कर दिया प्लाज्मिड ऑफ सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम, इसको आप सैल्मोनेला टाइफी भी पढ़ते हैं, इसका पूरा नाम क्या है, सैल्मोने, सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम, ठीक। अब ये एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन को इन्होंने प्लाज्मिड में, सैल्मोनेला के प्लाज्मिड में लिंक कर दिया। फिर उसके बाद then transferred plasmid to E coli, फिर इस प्लाज्मिड को ई कोलाई के अंदर ट्रांसफर कर दिया, ठीक है। अब इसमें क्वेश्चन जो बनता है, काफी अच्छा क्वेश्चन बनता है ये चीज कि किसके प्लाज्मिड को यूज किया गया था पहला रिकॉम्बिनेंट डीएनए को बनाने में, तो सैल्मोनेला का जो प्लाज्मिड है उसको यूज किया गया था पहला रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाने में, ठीक है। कब बना था, 1972 में कोहेन और बोयर द्वारा बनाया गया था, ठीक।
अब आते हैं जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, ये भी अच्छा टॉपिक है और इम्पोर्टेंट भी है। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या होता है, बेसिकली हम एक ट्रे ले लेते हैं, ये मान लीजिए एक ट्रे है, ट्रे में एक तरफ हम निगेटिव लगा देते हैं इलेक्ट्रोड या फिर कह लीजिए कैथोड बना देते हैं, और एक तरफ हम पॉजिटिव पार्ट लगा देते हैं जिसको हम कहते हैं एनोड, ठीक है। अब एक तरफ निगेटिव एक तरफ पॉजिटिव, फिर उसके बाद हम क्या करते हैं डीएनए जो है इसको इसी डाल देते हैं, इसमें ये बीच में क्या भर देते हैं, हम जेल भर देते हैं एक, इसको कहते हैं एग्रोस जेल, ठीक। तो इस प्लेट में हमने एग्रोस जेल भर दिया और हमने डीएनए कट करके डाल दिया। हमने काटा कैसे, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से ऑब्वियसली, तो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से डीएनए को काट के हमने यहाँ पे डाल दिया। अब जो ये प्लेट्स हैं, एक निगेटिव प्लेट है एक पॉजिटिव प्लेट है, और जो डीएनए होता है ये निगेटिव चार्ज होता है। तो निगेटिव चार्ज किससे अट्रैक्ट होगा, ऑब्वियसली पॉजिटिव से। तो जो डीएनए होगा वो निगेटिव से दूर जाएगा और पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होगा, यानी इस साइड की ओर मूवमेंट होगा, इधर की ओर, इस तरफ की ओर डीएनए का मूवमेंट होगा, ठीक है। तो डीएनए पॉजिटिव चार्ज की ओर जाएगा क्योंकि इसके ऊपर खुद निगेटिव चार्ज होता है। अब एक और चीज ध्यान रखिए, जो डीएनए जितना छोटा होगा वो उतनी तेज मूव करेगा, इसलिए देखिए छोटे वाले डीएनए आगे हैं, जो जितना भारी है वो पीछे है, क्योंकि मूवमेंट जो है वो देर से होगी, यानी बहुत ही स्लो मूव कर पाएगा, ठीक है, बहुत ही धीमे धीमे चलेगा। और जो छोटे वाले होंगे वो बहुत ही तेज तेज चलेंगे, ठीक है। तो ये भी अच्छे ध्यान रखिएगा, जो छोटे वाले होंगे वो जल्दी मूव करेंगे, वो आगे रहेंगे। अब ये जो जेल भरा जाता है इसको कहते हैं हम एग्रोस जेल। एग्रोस जेल जो है extracted from sea weed, weed मतलब समझ लीजिए खरपतवार, ठीक है। तो समुद्र में पाई जाने वाली एक वीड होती है, एक प्लांट होता है बेसिकली, उसी से इसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है एग्रोस जेल को, ठीक। अब यहाँ पे मैंने लिख दिया स्मॉलर साइज मोर मूवमेंट, जितना छोटा डीएनए होगा उतना ज्यादा उसके पास मूवमेंट होगा, उतनी जल्दी वो एक साइड से दूसरे साइड की ओर जाएगा। इस साइड हम लोडिंग करते हैं, लोडिंग मतलब इस साइड हम डीएनए को डाल देते हैं, इधर डाल देते हैं तो इस साइड की ओर डीएनए भागता है क्योंकि ये पॉजिटिव पार्ट है, ठीक। और टू सी, अब डीएनए जो है नॉर्मली ऐसे आपको नहीं दिखेगा। अब डीएनए को देखने के लिए हमें पहले स्टेन करना पड़ेगा, यानी कलर करना पड़ेगा डीएनए को। एक कलर होता है इथीडियम ब्रोमाइड नाम का स्टेन होता है, इसी स्टेन से हमें कलर करना पड़ता है डीएनए को। तो हम पहले इथीडियम ब्रोमाइड डालेंगे डीएनए के ऊपर, फिर उसके बाद यूवी लाइट से देखेंगे, नॉर्मल लाइट में नहीं दिखेगा, ठीक है। तो यूवी लाइट यानी अल्ट्रावायलेट लाइट डालेंगे तो हमें डीएनए दिखेगा। अब डीएनए किस कलर का दिखेगा, bright orange colour bands of DNA, यानी ब्राइट ऑरेंज जो कलर है, इस ब्राइट ऑरेंज कलर का डीएनए हमें दिखेगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा अच्छे से, ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन बन जाता है कि डीएनए को स्टेन करते हैं किस, किस डाई से, किस स्टेन से डीएनए को कलर करते हैं, इथीडियम ब्रोमाइड से, ठीक है। और यूवी लाइट में देखना पड़ता है, नॉर्मल लाइट में नहीं दिखता। अब एग्रोस जेल में जब ये हो जाता है, मतलब डीएनए फ्रेगमेंट अलग अलग हो जाते हैं एकदम, तो हम इसको एक्सट्रैक्ट करते हैं, extracting DNA from agarose gel, और इस प्रोसेस को इल्यूशन कहते हैं, ठीक। तो इल्यूशन क्या होता है, extracting DNA from agarose gel. अब इल्यूशन में क्या किया जाता है, कैसे किया जाता है, ये सारी चीजें NCERT ने आपको नहीं दी हैं, ठीक, सिर्फ नाम बताया है, तो आपको भी नाम याद रखना है। तो इल्यूशन क्या होता है, extracting DNA from agarose gel, agarose gel से डीएनए को एक्सट्रैक्ट करना, यही होता है इल्यूशन। तो ये हो गया हमारा पहला पेज। अब हम आते हैं अपने दूसरे पेज पे।
तो हमारा दूसरे पेज पर सबसे पहला टॉपिक है क्लोनिंग वेक्टर। वेक्टर जो है एक तरह की चीज़ होती है, जैसे जो मच्छर होता है वो वेक्टर की तरह काम करता है, फीमो, फीमेल एनाफिलीज की तरह। वेक्टर बेसिकली ऐसा समझ लीजिए आपकी बाइक या फिर आपकी कार है, वो आपको एक जगह से दूसरे जगह ले जा सकती है, ठीक है। तो इसी को कहते हैं वेक्टर, बहुत ही सिंपल भाषा में। जैसे फीमेल एनाफिलीज को, जो फीमेल एनाफिलीज होती है वो प्लाज्मोडियम को यानी मलेरिया काज करने वाले को एक बॉडी से दूसरे बॉडी में पहुंचा सकती है, ठीक है। तो फीमेल एनाफिलीज एक वेक्टर की तरह काम करती है। तो वेक्टर जो होते हैं प्लाज्मिड के तरह, या, या फिर हम प्लाज्मिड को यूज करते हैं, हम बैक्टीरियोफेज को, मतलब बायोटेक के अंदर प्लाज्मिड को या फिर हम यूज करते हैं या फिर बैक्टीरियोफेज को वेक्टर के तौर पे यूज करते हैं। अब जो वेक्टर होना चाहिए क्लोनिंग वेक्टर, इसमें क्या-क्या होना चाहिए? कम से कम एक ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होना चाहिए, यानी ओराई होना चाहिए। ओराई मतलब ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, मतलब यहाँ से रेप्लिकेशन शुरू होगा, ठीक है। डिसाइड्स कॉपी नंबर, अब जो ओराई होता है या ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होता है, यही डिसाइड करता है कि कॉपी नंबर कितना होगा, यानी जो हमने प्लाज्मिड या बैक्टीरियोफेज दिया है वो कितनी ज्यादा डीएनए की कॉपी बना सकता है, ठीक है। ये चीज ओराई पे डिपेंड करती है। तो कॉपी नंबर कौन कंट्रोल करता है? ओराई। अब क्लोनिंग वेक्टर के पास सिलेक्टेबल मार्कर भी होना चाहिए। Selectable marker to identify transformants and non transformant. Selectable marker हमें क्या करता है, ये पहचानने में हेल्प करता है कि कौन को, किसमें किसमें ट्रांसफॉर्मेशन हुआ और किसमें नहीं हुआ। बेसिकली किसमें बायोटेक जो है हमारा काम कर गया, सक्सेसफुल रहा, और किसमें नहीं हुआ, ये चीज, ठीक है। अरे मान लीजिए हम इतने बड़ा, इतना बड़ा एक डिश लेते हैं, एक, एक प्लेट लेते हैं। अब इस प्लेट में करोड़ों बैक्टीरिया होंगे, मतलब लाखों होंगे समझ लीजिए। और लाखों बैक्टीरिया में से जरूरी नहीं है कि सारे बैक्टीरिया जो है ट्रांसफॉर्म हो गए हों, सबके अंदर बायोटेक जो हमारा है सक्सेसफुल रहा हो, ठीक है। तो कुछ बैक्टीरिया जो होंगे वो ट्रांसफॉर्म हुए होंगे, कुछ जो है नहीं हुए होंगे। जो ये सिलेक्टेबल मार्कर होता है ये पहचानने में हेल्प करता है कि कौन कौन बैक्टीरिया ट्रांसफॉर्म हो गए, कौन नहीं हुए, ठीक है। अब gene encoding like antibiotic resistant, gene encoding ऐसे जीन्स जो कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट के लिए इनकोड करते हैं, जैसे कि एम्फीसिलिन, टेट्रासाइक्लिन, क्लोरमफेनिकॉल, कानामाइसिन, ये सारे एंटीबायोटिक्स हैं, आर जनरली यूज्ड, और इसी को हम जनरली यूज करते हैं। तो हम ऐसे जीन्स को यूज करते हैं जो कि किसी एंटीबायोटिक के लिए कोड कर, एंटीबायोटिक के रेजिस्टेंट के लिए कोड करते हैं, ठीक है। मतलब एम्फीसिलिन एक एंटीबायोटिक है। एंटीबायोटिक मतलब होता है किसी चीज को मारने का, एंटी मतलब अगेंस्ट, बायोटिक मतलब होता है लाइफ, तो मतलब किसी चीज को मार सकती है ये। लेकिन अगर किसी के पास एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन है, रेजिस्टेंट मतलब होता है विरोध करना, तो अगर आप एम्पीसिलिन किसी बैक्टीरिया पर डाल दिए और उसके पास एम्पीसिलिन एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट है, तो वो क्या करेगा, एम्पीसिलिन का विरोध कर देगा और एम्पीसिलिन जो है वो बैक्टीरिया को मार नहीं पाएगी, ठीक है। तो ये होता है।
अब आते हैं सेलेक्टेबल मार्कर पास क्लोनिंग साइट जो होती है वो vector with single recognition site is preferred. Cloning site मतलब किस जगह पे हम अपने जो अपना डीएनए है उसको ऐड करेंगे। जैसे ये एक प्लाज्मिड है, ठीक है, इसका नाम है P B R three twenty two. तो इसमें हम कहाँ पे अपने जो अपना डीएनए हमने काटा है जो कि ऐड करना है इस पे, ये वेक्टर की तरह काम कर रहा है ना, तो हमने जो अपना डीएनए काटा है उसको इस पे ऐड करना है, तो किस जगह पे हम ऐड करेंगे उसे कहते हैं क्लोनिंग साइट। अगर किसी वेक्टर में एक ही क्लोनिंग साइट है तो वो काफी अच्छा होता है, मतलब vector with single cloning site recognition site is preferred, एक अकेली से साइट हो तो ज्यादा अच्छा है, ठीक। अब यहाँ पे एक P B R three twenty two है, इसका आपको मतलब फिगर अच्छे से याद रखना है क्योंकि क्वेश्चन काफी आते हैं। इसमें आपको खास कर क्या याद रखना है, देखिए यहाँ पे कई सारे रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के लिए साइट है, जैसे पी एस टी वन जो है वो इस जगह पे काटेगा, पी यू वी वन जो है वो भी इस जगह पे काटेगा, इको आर वन इस जगह पे काटेगा, सी एल ए वन इस जगह पे काटेगा, हिंदी टू थ्री, हिंदी थ्री ये इस जगह पे काटेगा, बैम एच वन जो है वो यहाँ काटेगा, सेल वन जो है यहाँ काटेगा। तो ये जो किस जगह पे काट रहा है इसी को कहते हैं हम रिकॉग्निशन साइट, ठीक है। मतलब अगर हम बैम एच वन ले लिए मान लीजिए, अब बैम एच वन हमने रिस्ट्रिक्शन एंजाइम लिया है, अब ये डीएनए को काटेगा तो ये इस जगह पे काटेगा, यही जगह जो है वो पहचानेगा बी एम एच वन। अगर पूरा डीएनए उसको दे दो, पूरा डीएनए वो देखेगा, पूरा डीएनए देख के वापस इसी जगह पे आएगा और यहीं पे काटेगा, ठीक। तो ये ये जो साइट है, ये जो जगह है, ये बैम एच वन के लिए रिकॉग्निशन साइट है, ठीक। अब एक और चीज है, जब यहाँ से ये काट देगा तो यहाँ पे है टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस, मतलब ये जो ये पिंक वाला पार्ट है इससे जो बैक्टीरिया है उसको टेट्रासाइक्लिन से रेजिस्टेंस मिलता है। टेट्रासाइक्लिन क्या है, एक तरह का एंटीबायोटिक है, तो टेट्रासाइक्लिन से रेजिस्टेंस अच्छा खासा रेजिस्टेंस मिल रहा था, ठीक है। टेट्रासाइक्लिन इसका कुछ नहीं बिगाड़ पा रहा था, लेकिन जब बैम एच वन ने इस जगह पे काट दिया तो ये जो जीन है ये खराब गया ना इस जगह पे, तो ये टेट्रासाइक्लिन का रेजिस्टेंस जो है वो खत्म हो जाएगा। यानी अगर अब बैक्टीरिया के ऊपर आप टेट्रासाइक्लिन डालोगे तो मर जाएगा बैक्टीरिया, ठीक। और इसी तरीके से ये सेलेक्टेबल मार्कर की तरह काम करता है। मान लीजिए अगर हम टेट्रासाइक्लिन वाला इस जगह पे, मान लीजिए बैम एच वन से हमने इसको काट दिया और इस जगह पे अपना डीएनए लाके ऐड कर दिया, तो ओरिजिनल जीन जो है वो खराब गया और इसी वजह से टेट्रासाइक्लिन का रेजिस्टेंस नहीं रह गया। तो जैसे ही हम यहाँ पे इस जगह पे काट देंगे टेट्रासाइक्लिन का रेजिस्टेंस नहीं रह जाएगा। अब हम इस बैक्टीरिया को जब टेट्रासाइक्लिन में डालेंगे तो बैक्टीरिया मर जाएगा, ठीक, क्योंकि रेजिस्टेंस नहीं रह गया। इसी तरीके से मान लीजिए हमने पी एस टी वन जो है restriction enzyme P S T one जो है इससे काटा, तो ये इस जगह पर रिस्ट्रिक्शन एंजाइम इसको काट देगा। अब ये जो जीन है ये खराब गया और ये जीन जब खराब गया तो ये एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस जो है वो खत्म हो गया। यानी अब हम अगर इस बैक्टीरिया को एम्पीसिलिन में डालेंगे तो मर जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे अगर बैम एच वन से या फिर साल वन से काटेंगे तो हम टेट्रासाइक्लिन का रेजिस्टेंस खो देंगे। अगर हम पी यू वी वन और पी एस टी वन से काटेंगे तो एम्पीसिलिन का रेजिस्टेंस खो देंगे। तो ये इस तरीके से काम करता है। इस वेक्टर का नाम क्या है, P B R three twenty two. Total कितनी साइट्स हैं इसके पास देख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ, टोटल आठ यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन एंजाइम, आठ अलग अलग तरह के रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के लिए यहाँ पे रिकॉग्निशन सीक्वेंस होता है, ठीक है।
अब ये लाइन समझ लेते हैं एक बार कि vector with one single recognition sequence is मतलब प्रेफर्ड। अब मान लीजिए कि बैम एच वन का यहाँ पे भी साइट होती, यहाँ पे भी होती, यहाँ पे भी होती, यानी तीन जगह साइट होती। तो जैसे ही बैम एच वन तुम डालते, यहाँ पे भी काट देता, यहाँ पे भी काट देता, यहाँ पे भी काट देता, तो पूरा वेक्टर ही खराब जाता ना। जब पूरा वेक्टर ही तो छोटे छोटे टुकड़े में हो गया तो हम अपना लाया हुआ डीएनए ऐड कहाँ करेंगे, कहीं ऐड ही नहीं कर पाएँगे। तो इसी वजह से कहा जाता है कि किसी भी एक रिस्ट्रिक्शन एंजाइम की एक ही साइट हो तब अच्छा है। अगर कई सारी साइट हो जाएँगी तो फिर वो अलग अलग जगह से काट देगा, डीएनए पूरा खराब जाएगा, हमारा वेक्टर मतलब पूरा खराब जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्लोनिंग वेक्टर का टॉपिक, काफ़ी इंपॉर्टेंट था, हो सकता है आपको समझ में आया हो। अगर नहीं समझ में आया तो आपका मतलब ये होता है कि अगर आपने एक बार पढ़ा नहीं होगा, मतलब पहले कभी एक भी बार नहीं पढ़ा है, तो हो सकता है आपको ना समझ में आया है, ठीक, क्योंकि इतना आसान नहीं होता ये, मतलब आसान तो काफ़ी होता है लेकिन समझाना पड़ता है ना, और हमारे पास इतना टाइम नहीं है, काफ़ी जल्दी ही एग्जाम आने वाला है एक महीने बाद। अब है इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। इंसर्शनल एक्टिवेशन जो अभी मैंने बताया कि जहाँ पे आप डीएनए इंसर्ट करोगे, नया डीएनए, मान लीजिए हमने यहाँ पे डीएनए, नया डीएनए इंसर्ट कर दिया, तो टेट्रासाइक्लिन का रेजिस्टेंस खराब जाएगा, क्योंकि ये जो जीन था पहले ये जीन इस तरीके से पूरा पूरा था, अब आपने डिस्टर्ब कर दिया पूरा, इसको पूरा तरीके से खराब कर दिया। तो यही होता है इंसर्शनल एक्टिवेशन, मतलब हमने जब यहाँ से डीएनए इसको मतलब वेक्टर को यहाँ से काटा, यहाँ पे अपना डीएनए इंसर्ट कर दिया, जहाँ से आप काटेंगे वहीं पे तो डीएनए इंसर्ट करेंगे, तो यहाँ पे हमने इंसर्ट कर दिया डीएनए, तो ये रेजिस्टेंस खत्म हो गया, इसे कहते हैं इंसर्शनल इनएक्टिवेशन, ठीक है। तो इंसर्शनल इनएक्टिवेशन क्या है, द साइट, साइट और gene where we add foreign DNA, यानी फॉरेन डीएनए को हम जहां पे ऐड करते हैं वो साइट इनएक्टिव हो जाती है एंड कांट प्रोड्यूस एंजाइम और प्रोटीन। अब वो एंजाइम या फिर प्रोटीन नहीं बना सकती है, ठीक। तो ये देखिए जब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे तो ये वाला प्रोटीन नहीं बन जाएगा, या, या फिर कह लीजिए ये वाला एंजाइम नहीं बनेगा, ठीक है, और टेट्रासाइकिल रेजिस्टेंस नहीं मिल पाएगा टेट्रासाइक्लिन से। Example, if we insert recombinant DNA on site which codes for beta galactosidase, ये जो एग्जांपल है NCERT का है, इसको समझिए। अगर हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए को वहां पे ऐड कर, वहां पे ऐड करें, यहाँ पे रिकॉम्बिनेंट नहीं होगा, फॉरेन डीएनए होगा, सॉरी यहाँ पे फॉरेन डीएनए होगा, ठीक है, या भी मैं सही कर दूंगा, यहाँ पे होगा फॉरेन, ठीक। तो हम बा-, अपने बाहर से लाए गए हुए डीएनए को, फॉरेन डीएनए को अगर हम उस साइट पे ऐड करें जो कि बीटा गैलेक्टोसाइड बनाता है, ठीक है, मतलब उस जगह पे ऐड करें जो जीन बीटा गैलेक्टोसाइडेज बनाता है, then the production of beta galactosidase stop, beta galactoside का प्रोडक्शन स्टॉप हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमने वो जीन डिस्टर्ब कर दिया ना, ये पूरा पूरा जीन था मान लीजिए, ये बीटा गैलेक्टोसाइडेज बनाता था, अब हमने यहाँ से इसको काट दिया और यहाँ पे अपना डीएनए ऐड कर दिया, तो अब तो ये पूरा जीन खत्म हो गया ना, ख-, खराब गया पूरा, आधा इधर चला गया, आधा इधर चला गया, और अब क्या होगा, बीटा गैलेक्टोसाइडेज नहीं बनेगा। यही होता है इंसर्शनल एक्टिवेशन।
अब in presence of chromogenic substance, अगर कोई क्रोमोजेनिक, क्रोमोजेनिक मतलब होता है लाइट प्रोड्यूस करने वाला, तो अगर कोई लाइट प्रोड्यूस करने वाला सब्सटेंस हम ऐड कर देंगे इस केस में, बीटा गैलेक्टोसाइडेज वाले केस में, तो जो नॉन रिकॉम्बिनेंट होंगे वो ब्लू कलर की कॉलोनी दिखाएँगे। नॉन रिकॉम्बिनेंट मतलब जिनका, अ, मतलब जिनका ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हुआ है, जिनके अंदर जीन हमने डीएनए डाला तो है लेकिन जरूरी नहीं है कि हर सेल के अंदर डीएनए ऐड हो गया हो, कुछ सेल के अंदर ऐड होगा, कुछ सेल के अंदर नहीं ऐड हो पाएगा, कोई प्रॉब्लम हो गई होगी, ठीक। तो जो नॉन रिकॉम्बिनेंट होंगे यानी जो कि जिनके अंदर जेनेटिक मॉडिफिकेशन नहीं हुआ है वो ब्लू कलर की कॉलोनी देंगे, और जो रिकॉम्बिनेंट होंगे वो नो कलर देंगे, मतलब कोई भी कलर नहीं देंगे, ठीक। तो वो नॉर्मल रहेंगे, लेकिन जो नॉन रिकॉम्बिनेंट होंगे वो ब्लू कलर की कॉलोनी रहेगी उनकी। तो इससे हम पहचान सकते हैं, ये भी एक तरह का सिलेक्टेबल मार्कर है, इससे हम पहचान सकते हैं कि नॉन रिकॉम्बिनेंट और रिकॉम्बिनेंट क्या है, या फिर ट्रांसफॉर्मेंट्स और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट कौन कौन से हैं, ठीक। तो यहाँ पे हमें रिकॉम्बिनेंट से ज़्यादा मतलब रहता है, तो हम निका-, रिकॉम्बिनेंट को निकाल के अलग कर लेंगे। जो जिनके पास कलर नहीं होगा ऑब्वियसली वो रिकॉम्बिनेंट हो गए हैं, ठीक। तो ये हो गया हमारा इंसर्शनल एक्टिवेशन का टॉपिक। फिर आते हैं अब वेक्टर पे। वेक्टर हमने अभी बताया आपको, ये भी एक तरह का वेक्टर है P B R three twenty two. लेकिन अगर हम प्लांट्स और एनिमल्स की बात करें तो हम एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस और रेट्रोवायरस को यूज करते हैं। अब एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस जो है वो प्लांट्स के लिए यूज किया जाता है। इसमें टी आई नाम का एक प्लाज्मिड होता है, have T I plasmid. T I plasmid करता क्या है, नॉर्मल सेल को ट्यूमर में बदल देता है, ठीक। तो ये काम का, अ, मतलब चीज है। जब हम, अ, टी आई प्लाज्मिड जो होता है इसके अंदर अपना फॉरेन डीएनए जो होता है ऐड करके हम प्लांट्स के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन करा सकते हैं, ठीक है। तो, अ, अच्छा क्वेश्चन जो आता है वो ये काफी ज्यादा आता है कि जो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस है ये किसके लिए होता है, तो ये प्लांट्स के लिए होता है, ठीक है। इसमें टी आई प्लाज्मिड होता है, ये नॉर्मल सेल को ट्यूमर में बदल देता है। दूसरा है रेट्रोवायरस जो कि एनिमल्स के लिए होता है। ये भी क्वेश्चन काफी बार आया है कि एनिमल्स के लिए कौन सा होता है, तो रेट्रोवायरस ये एनिमल्स के लिए होता है, ये नॉर्मल सेल को कैंसरस सेल में बदल देता है, ठीक। तो इनको हम वेक्टर की तरह यूज करते हैं। अच्छा, आप ये भी पूछेंगे कि अगर हम रेट्रोवायरस को कैंसर सेल, मतलब जो रेट्रोवायरस है इसको हम यूज करेंगे तो ये नॉर्मल सेल को कैंसरस सेल नहीं बनाएगा, तो नहीं बनाएगा। क्यों? क्योंकि इंसर्शनल एक्टिवेशन, हम ऐसी जगह पे अपना डीएनए ऐड करेंगे जहां पे इसकी ये प्रॉपर्टी ही खत्म हो जाएगी कि ये नॉर्मल सेल को कैंसरस सेल में बदल सके। यही होता है इंसर्शनल एक्टिवेशन का फायदा। हम क्या करेंगे, ऐसा जगह ढूंढेंगे जहां से इसकी प्रॉपर्टी थी कि ये नॉर्मल सेल को कैंसरस सेल में बदल देता था, और उसी जगह पे हम अपना डीएनए लगा देंगे, तो अब ये प्रॉपर्टी इसके अंदर रही नहीं जाएगी ना, इसके अंदर ये खासियत रही नहीं जाएगी, तो अब ये नॉर्मल सेल को कैंसर सेल नहीं बना पाएगा। इसी तरह के यहाँ पे भी प्लांट्स के अंदर जो टीआई प्लाज्मिड है, टीआई प्लाज्मिड में हम ऐसी जगह ढूंढते हैं जिसके वजह से वो नॉर्मल सेल को ट्यूमर बना देती है। अब हम उसी जगह पे अपना डीएनए ऐड करना चाहते हैं, उसी जगह पे अगर हम अपना डीएनए ऐड करने में सक्सेसफुल हो गए तो ये नॉर्मल सेल को ट्यूमर बना ही नहीं पाएगा, ठीक है। और हमारे पास एक अच्छा वेक्टर हो जाएगा, वेक्टर की तरह काम करेगा। तो ये मतलब काफ़ी बढ़िया टॉपिक है, काफ़ी इंटरेस्टिंग, अगर आपको समझ में आ रहा होगा ये चीज़, मतलब मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है ये टॉपिक, ठीक है। तो ये इतने ज़्यादा दिमागदार अपने साइंटिस्ट रहे होंगे सब।
अब आते हैं कंपिटेंट कंपिटेंट होस्ट। कंपिटेंट मतलब होता है अकॉर्डिंग टू, मतलब जैसे हम चाहते हैं वैसा बना देना। जैसे मान लीजिए एक सेल है, अब इस सेल मान लेते हैं, ये मान लीजिए ये इतनी बड़ी सेल है, इस सेल में ये ऐसी सेल है, अब इस सेल में हर तरह बाउंड्री लगी हुई है ना। अब हम अपना डीएनए इसके अंदर भेजना चाह रहे हैं, लेकिन इस बाउंड्री से ये क्रॉस नहीं हो पा रहा है, तो डीएनए जो है उसको क्रॉस कराना चाहिए इस बाउंड्री से, और उसके लिए हमें क्या करना चाहिए यही हमें यहाँ बताया गया है, ठीक। तो ये मान लीजिए कोई बैक्टीरिया की सेल है, इस बैक्टीरिया में हम अपना डीएनए अंदर इसमें भेजना चाह रहे हैं, फॉरेन डीएनए को ही इसके अंदर भेजना चाह रहे हैं। तो हम कुछ ऐसा करें कि इसकी दीवार जो है या फिर कमजोर हो जाए या फिर छेद बन जाए इस दीवार में, और इस छेद के थ्रू हमारा डीएनए अंदर घुस जाए, ये चीज। तो कॉम्पिटेंट हाउस में क्या हम क्या कर रहे हैं, पहले मतलब इसमें चार स्टेप होते हैं और चारों अच्छे से आपको ध्यान रखने हैं, कभी-कभी सीक्वेंस में आ जाते हैं ये। ट्रीटिंग विथ डाइवैलेंट कटायन, सबसे पहले हम उस सेल को, बैक्टीरिया को या फिर बैक्टीरिया की सेल में हम मान लेते हैं, उस बैक्टीरिया को सेल को जो है डाइवैलेंट कटायन से ट्रीट करेंगे। डाइवैलेंट मतलब जिसकी वैलेंसी टू हो, बेसिकली जिस पर दो चार्ज हो, ये समझ लीजिए। जैसे सी ए प्लस टू यानी कैल्शियम आयन, तो डाइवैलेंट कटायन से हम इसको ट्रीट करेंगे सबसे पहले। फिर incubating bacterial cells with R D N A on ice, फिर इंक्यूबेट करेंगे बैक्टीरियल सेल को आर डी एन ए के साथ आइस पे, यानी बैक्टीरियल सेल को और आर डी एन ए को आइस पे रख देंगे। इंक्यूबेट मतलब बेसिकली रख देना हो जाएगा, ठीक है। तो इंक्यूबेट करेंगे बैक्टीरियल सेल को रिकॉम्बिनेंट डीएनए के साथ आइस पे। फिर उसके बाद एक ब्रीफ हीट शॉक देंगे, छोटा सा छोटा सा हीट शॉक देंगे 42 डिग्री सेल्सियस पे, और फिर उसके बाद अगेन इंक्यूबेट ऑन आइस, फिर से अगेन आइस पे इंक्यूबेट कर देंगे, ठीक। तो ये चार स्टेप होते हैं। पहले हमने डाइवैलेंट कटायन से ट्रीट किया, फिर इंक्यूबेट किया, फिर हीट शॉक, फिर इंक्यूबेट किया। ये इस तरीके से आप याद रखिए, divalent, incubate, heat shock, incubate, ये ऐसे याद रखिए, सिंपल है, याद हो जाएगा आपको, ठीक है। अब ये हीट शॉक कितने पे देते हैं, 42 डिग्री पे देते हैं, ये याद रखिएगा 42 डिग्री सेल्सियस पे। तो ये हो गया हमारा दूसरा पेज। अब आते हैं तीसरे पेज पे। तो ये है हमारा तीसरा पेज और अब हम इसमें पढ़ने जा रहे हैं सबसे पहले माइक्रो इंजेक्शन और जीन गन। माइक्रो इंजेक्शन में क्या करते हैं, recombinant DNA is directly injected into nucleus of animal cell. सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि माइक्रो इंजेक्शन जो है एनिमल सेल के लिए यूज किया जाता है, अच्छे से ध्यान रखिएगा, मैच द कॉलम क्वेश्चन में ये आ सकता है, ठीक है। तो माइक्रो इंजेक्शन किसके लिए होता है, एनिमल सेल के लिए होता है, ठीक। अब इसमें हम क्या करते हैं, रिकॉम्बिनेंट डीएनए को डायरेक्टली इंजेक्ट कर देते हैं न्यूक्लियस में, एनिमल सेल की न्यूक्लियस में डायरेक्टली इंजेक्ट कर देते हैं। दूसरा बायोलिस्टिक्स या फिर जिसको जीन गन कहते हैं, ये प्लांट के लिए होता है, सबसे important part. Micro particles of gold and tungsten, यहाँ पे हम क्या करते हैं, माइक्रो पार्टिकल यानी बहुत ही छोटे छोटे पार्टिकल लेते हैं गोल्ड के और टंगस्टन के और उससे कोट कर देते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए से। तो ये जो पार्टिकल्स लेते हैं हम गोल्ड और टंगस्टन के, इसके ऊपर हम कोटिंग कर देते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए की। फिर इसके बाद इसको बम्बार्ड करते हैं with high velocity on plant cell, plant cell के ऊपर हाई वेलोसिटी से इसको बम्बार्ड कर देते हैं। तो बेसिकली हम क्या करते हैं, गोली बनाते हैं, हम एक बंदूक लेते हैं, उस बंदूक में जो गोलियां भरी जाती हैं वो गोल्ड और टंगस्टन की होती हैं, बहुत ही छोटे छोटे गोल्ड और टंगस्टन की। फिर उसके बाद उस गोली को हम कहाँ मारते हैं, प्लांट सेल के ऊपर मारते हैं, ठीक है। तो यही होता है बायो, बायोलिस्टिक या फिर जीन गन।
अब आते हैं आइसोलेशन ऑफ डीएनए। डीएनए का आइसोलेशन हम क्यों करते हैं? क्योंकि ऑब्वियसली रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाना है तो हमें पहले डीएनए निकालना होगा, ठीक है। तो किसी प्लांट से, किसी एनिमल से, किसी बैक्टीरिया से हमें डीएनए निकालना होगा, सबसे पहले ये पार्ट होता है। अब डीएनए जो निकालते हैं उसको हमें प्योर करना होगा, और उसके लिए हमें करना क्या होगा, ऐसा तो है नहीं कि एक सेल में सिर्फ डीएनए होता है, डीएनए के अलावा हजारों चीज़ें होती हैं, प्रोटीन होते हैं, एंजाइम होते हैं, शुगर होते हैं, और सेल वॉल होती है, सेल वॉल में सेलुलोज होता है या फिर काइटिन होता है, जो भी होता है, मतलब कई चीज़ें होती हैं, और उन सब चीज़ों को हटा के हमें प्योर डीएनए चाहिए होता है। तो हम कैसे करेंगे? तो सबसे पहले to break cell wall, cell wall को हटाने के लिए बैक्टीरिया के केस में हम लाइसोजाइम डाल देंगे। लाइसोजाइम डालते ही बैक्टीरिया की सेल वॉल जो होती है वो गल जाती है, गल के खत्म हो जाती है। प्लांट की जो सेल वॉल होती है सेलुलोज की बनी होती है, आपको पता है, तो हम यहाँ पे सेलुलेज डाल देंगे, ठीक है, याद रखिएगा सेलुलोज की सेल वॉल होती है, सेलुलेज हम डाल देंगे। सेलुलेज क्या करेगा, सेलुलोज को तोड़ देगा, तो प्लांट की भी सेल वॉल जो है इस सेलुलेज से टूट जाएगी। फंजाई जो होता है इसकी सेल वॉल काइटिन की बनी होती है, तो इसमें हम काइटिनेज डाल देंगे। काइटिन क्या करेगा, फंजाई की सेल वॉल को तोड़ देगा, ठीक है। तो सेल वॉल हम इस तरीके से तोड़ सकते हैं। अब टू रिमूव आरएनए और प्रोटीन, आरएनए और प्रोटीन को हटाने के लिए, आरएनए को हटाने के लिए आरएनएज डाल देंगे, जो कि आरएनए को डिसॉल्व कर देगा, खत्म कर देगा। प्रोटीन जो है उसके लिए प्रोटीएज डाल देंगे, प्रोटीएज क्या करेगा, प्रोटीन को डाइजेस्ट कर देगा, ठीक। तो मतलब हर चीज हम हटा के हमें सिर्फ एक चीज देना है कि डीएनए हमें प्योर फॉर्म में मिले, इसी वजह से हम सारी चीजें डाल रहे हैं और सब चीजें हटा रहे हैं। अब इसके बाद हम चिल्ड एथेनॉल ऐड करेंगे। चिल्ड एथेनॉल क्या करेगा, प्रेसिपिटेट प्योरीफाइड डीएनए, जो प्योरीफाइड डीएनए होगा वो प्रेसिपिटेट हो जाएगा। अच्छा, इसके अलावा भी और भी चीज़ें हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, अलग अलग चीज़ हटाने के लिए, कार्बोहाइड्रेट हटाने के लिए और भी चीज़ें हटाने के लिए हम बाकी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। NCERT ने सिर्फ यही तीन चार चीज़ें दी हैं, इस वजह से इन्हीं चीज़, इन्हीं को याद रखना है आपको, ठीक है। मान लीजिए अब हम ये सारी चीज़ें कर ली हैं, उसके बाद हमें, हमें डीएनए मिल गया। फिर उसके बाद डीएनए में हम जब चिल्ड एथेनॉल डालेंगे तो प्रेसिपिटेट कर जाएगा, हमें एक सॉल्यूशन मिलेगा ना, उस सॉल्यूशन में बाकी चीज़ें भी रहेंगी। जैसे जो सेल वॉल टूटी है तो वो सॉल्यूशन में ही तो रहेगी, टूट के बाहर थोड़ी चली जाएगी। और जो ये आरएनए से जो आरएनए डिसॉल्व हुआ है, जो प्रोटीन डिसॉल्व हुआ है, वो भी तो उसी सॉल्यूशन में रहेगा। तो उस सॉल्यूशन में प्रोटीन है, आरएनए है, सारी चीज़ें हैं, लेकिन हमें डीएनए को प्रेसिपिटेट कराना है, यानी डीएनए नीचे की ओर बैठ जाए, ठीक। तो हम इसके लिए क्या करते हैं, चिल्ड एथेनॉल ऐड करते हैं, और ये क्या करेगा, प्रेसिपिटेट प्योरीफाइड डीएनए, यानी प्योरीफाइड डीएनए को प्रेसिपिटेट कर देगा। अब to separate out DNA spooling process, spooling नाम की एक प्रोसेस होती है जो कि यूज करते हैं हम सेपरेट करने के लिए डीएनए को, ठीक है। तो प्रेसिपिटेट हम पहले कर देंगे, प्रेसिपिटेट करने के बाद हम सेपरेट करेंगे डीएनए को, यानी डीएनए को उस सॉल्यूशन से निकालेंगे, और उसके लिए हम यूज करेंगे स्पूलिंग नाम की प्रोसेस, ठीक। अब हम आते हैं पीसीआर, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, काफी क्वेश्चन आते हैं इससे।
पीसीआर क्या है? पॉलीमरेज चेन रिएक्शन इसका फुल फॉर्म होता है, ये मैंने शॉर्ट में लिख दिया है, ठीक है। और इसमें तीन स्टेप होते हैं, डीनेचुरेशन, एनीलिंग और एक्सटेंशन। डीनेचुरेशन क्या होता है कि मान लीजिए हमारे पास ये डीएनए हेलिक्स था। अब डीएनए जो है वो हेलिक्स रहता है और जुड़ा हुआ होता है। डीनेचुरेशन में हम क्या करते हैं, दोनों स्ट्रैंड को अलग अलग कर देते हैं, ठीक। तो ये दोनों स्ट्रैंड एक दूसरे में जुड़े हुए थे, अब हमने इसको डीनेचर किया तो दोनों स्ट्रैंड अलग हो गए, एक स्ट्रैंड यहाँ पे आ गया, एक स्ट्रैंड यहाँ आ गया। तो यहाँ पे मैंने three three prime to five prime लिखना है, जो कि मैं लिख दूंगा अभी। तो pdf में मैं ये चीज़ सही से लिख दूंगा। ये थ्री प्राइम है, ये फाइव प्राइम है, तो एक फाइव है, थ्री है, एक थ्री टू फाइव है, इस टाइप से। तो ये सब चीज़ें तो मतलब कॉमन चीज़ें हैं, आपको पता होनी चाहिए। तो ये ध्यान रखिए कि डीनेचुरेशन में हमने जो दोनों स्ट्रैंड है इनको अलग किया। एनीलिंग दूसरी प्रोसेस होती है, इसी को प्राइमर एनीलिंग भी कभी कभी कहा जाता है। एनीलिंग में क्या करते हैं, हम एक छोटा सा प्राइमर लेते हैं। प्राइमर क्या है? Small chemically synthesized oligonucleotide. Basically primer जो होता है एक तरह का न्यूक्लियोटाइड होता है, लेकिन छोटा सा होता है, लगभग दस बारह बेस पेयर इसमें होते हैं, ठीक है। और उसको हम ले जाके यहाँ पे ऐड करेंगे सबसे पहले। अब जब ऐड कर देंगे तो मान लीजिए ये प्राइमर हमने एक यहाँ ऐड कर दिया और एक यहाँ ऐड कर दिया, तो फाइव से फाइव के सामने थ्री प्राइम वाला एंड ऐड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे फाइव प्राइम वाला एंड है तो इसके सामने थ्री प्राइम वाला एंड ऐड हो जाएगा, ठीक। तो हमने यहाँ पे प्राइमर जोड़ दिया, इसे कहते हैं एनीलिंग या फिर प्राइमर एनीलिंग, ठीक। तो ये दूसरा स्टेप हो गया। तीसरे स्टेप में हम क्या करेंगे, एक्सटेंशन करेंगे। अब एक्सटेंशन करने के लिए हम क्या करेंगे, टैग पॉलीमरेज डालेंगे। टैग पॉलीमरेज एक तरह का डीएनए पॉलीमरेज होता है, और उसे हमने डीएनए बनाना है ना, यही तो हम कर रहे हैं पूरे प्रोसेस में, डीएनए बना रहे हैं। तो टैग पॉलीमरेज हम ऐड करेंगे जो कि एक्सटेंशन शुरू करेगा। एक्सटेंशन में क्या करेगा, ये यहाँ से प्राइमर हमने यहीं तक ऐड किया था, इसके बाद आगे बनाता बनाता चला जाएगा जब तक हम इसमें पॉलीमरेज रहेगा जब तक, और जब तक इसमें डीएनए मतलब न्यूक्लियोटाइड ऐड करते जाएंगे, ठीक है। तो हमने क्या किया, टैग पॉलीमरेज ऐड किया है और न्यूक्लियोटाइड भी दिया है ना। ऑब्वियसली देखो यहाँ से यहाँ तक मान लीजिए बना हुआ था प्राइमर, तो अब आगे बनाने के लिए हमें और न्यूक्लियोटाइड चाहिए ना, तो इसी वजह से हम और थोड़ा न्यूक्लियोटाइड भी ऐड करते ऐड करते रहेंगे, ठीक। तो इसी तरीके से ये एक्सटेंशन होता जाएगा। तो अब देख रहे हैं आप, एक डीएनए हम लेके चले थे और यहाँ पे हमारे पास दो डीएनए हो गया। अब जब यही साइकिल फिर से रिपीट होगी, यही तीनों स्टेप फिर होंगे, तो हमारे पास दो से चार डीएनए हो जाएंगे, फिर चार से आठ डीएनए हो जाएंगे। तो ये साइकिल रिपीट करते करते हम एक छोटा सा डीएनए जो था, एकदम छोटा सा, उसी को काफी हद तक बढ़ा सकते हैं, काफी ज्यादा बढ़ा सकते बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। तो यही होता है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। अब यहाँ पे टैग पॉलीमरेज काफी इंपॉर्टेंट है। टैग पॉलीमरेज एक तरह का डीएनए पॉलीमरेज होता है फ्रॉम थर्मस एक्वेटिकस। ये एक बैक्टीरिया है। जो टैग पॉलीमरेज है ये एक बैक्टीरिया से ऑब्टेन होता है। इस बैक्टीरिया का नाम है थर्मस एक्वेटिकस, ठीक है। या थर्मस का टी लिया गया है, एक्वेटिकस का ए क्यू, टैग, ठीक, T A Q, Taq polymerase.
अब स्टेबल एट हाई टेम्परेचर, यही इसकी प्रॉपर्टी होती है। जो ये प्रोसेस होती है पीसीआर की, इसमें हीट का यूज़ किया जाता है। और ज़्यादातर जो डीएनए पॉलीमरेज होते हैं वो ऐसा नहीं होता है कि हीट अगर आप करेंगे तो वो, वो तब भी वो काम करेंगे, वो खराब जाते हैं हीट करने पर, ठीक है। टैग पॉलीमरेज की खासियत क्या है, ये हीट करने पे भी अच्छे से काम करता है, ठीक। तो ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। टैग पॉलीमरेज मतलब कई बार पूछा जाता है कि टैग पॉलीमरेज ही क्यों यूज़ किया गया, तो इस वजह से क्योंकि ये स्टेबल होता है हाई टेम्परेचर, बढ़िया बड़े टेम्परेचर्स पे भी ये स्टेबल होता है, ज़्यादा टेम्परेचर्स पर भी। थर्टी साइकिल, अगर यही जो साइकिल चल रही है ये तीस बार चलेगी, अगर थर्टी साइकिल चलेगी तो वन बिलियन टाइम्स एम्प्लीफिकेशन हो जाएगा, यानी एक बिलियन टाइम्स एम्पलीफाई हो सकता है। अब एम्पलीफिकेशन का क्या मतलब होता है? पीसीआर जो होता है वो एम्पलीफाई करने के लिए यूज होता है। एम्पलीफाई मतलब किसी चीज को बढ़ा देना बहुत ज्यादा। जैसे आपने गाना सुना था बुफर तू मेरी मैं तेरा एम्पलीफायर, ठीक है, तो वो एम्पलीफायर बोलते हैं क्योंकि एम्पलीफायर मतलब होता है क्या हो, जैसे हमारे घर में जो एम्पलीफायर होता है साउंड को बढ़ा देता है, ठीक है। हम मोबाइल से उसको जोड़ देते हैं और जो मोबाइल में गाना बजता रहता है उसको बहुत ही ज़्यादा तेज बजा देता है, ज़्यादा एम्पलीफाई कर देता है, ठीक है। तो पॉलीमरेज चेन रिएक्शन भी क्या करता है, डीएनए को एम्पलीफाई करता है। एम्पलीफाई करना बढ़ा देना, उसका अमाउंट जो होता है काफी ज्यादा बढ़ा देता है। जैसे यहाँ पे हमने एक ही स्ट्रैंड लिया था और यहाँ पे एक ही साइकिल में दो स्ट्रैंड हो गए, दूसरी साइकिल जब चलेगी तो चार हो जाएंगे। इसी तरीके से जब तीस साइकिल हो जाएगी तो लगभग एक बिलियन टाइम्स हमारे पास ज्यादा डीएनए होगा जितने से हमने शुरुआत किया है, ठीक, कुल तीस साइकिल में। समझ रहे हैं कितना ज्यादा इफेक्टिव प्रोसेस हो रहा है। तो ये हो गया हमारा टैग पॉलीमरेज। और ये याद भी रखिएगा अच्छे से, काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है और इसमें बिलियन और मिलियन में काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं कि बिलियन था या मिलियन था, तो अच्छे से याद रखिएगा एक बिलियन टाइम्स एम्पलीफिकेशन हो जाएगा थर्टी साइकिल्स में, तीस साइकिल में। अब आता है down stream processing. Down stream processing क्या होता है, making product ready to be sold in market. जो प्रोडक्ट हमारा बनता है उसको हम रेडी करते हैं मार्केट में बेचने के लिए, इसी को कहते हैं डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग। इसमें क्या क्या पार्ट होता है, सेपरेशन, जो हमारा प्रोडक्ट बना उसको हम सेपरेट करते हैं, प्यूरिफाई करते हैं, प्रिजर्वेटिव ऐड करते हैं, क्लिनिकल ट्रायल करते हैं अगर ड्रग है तो। ड्रग है मतलब कोई अगर मेडिसिन के रूप में हम इसको यूज करना चाह रहे हैं तो उसका क्लिनिकल ट्रायल करेंगे, ठीक है, क्लिनिक के तौर पर ट्रायल करेंगे। क्वालिटी कंट्रोल टेस्टिंग, इसके अलावा क्वालिटी कंट्रोल करेंगे यानी क्वालिटी की टेस्टिंग भी करेंगे, किस क्वालिटी का प्रोडक्ट है वो, सिंपल चीज है, ठीक। तो डाउन स्ट्रीम प्रोसेस में ये चीजें होती हैं। इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, ये दोनों, ठीक है, सेपरेशन और प्योरिफिकेशन, ये मेन प्रोसेसेस हैं, ठीक, मेन प्रोसेस। तो बेसिकली ये दोनों आप जरूर याद रखिएगा डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग में, ठीक है। तो यहाँ पे हम करते क्या है, प्रोडक्ट को रेडी करते हैं कि वो मार्केट में बेचा जा सके। जैसे अगर एक जूस की कंपनी देख ले तो आप जूस निकाल के तुरंत बेच नहीं सकते हैं, वो जूस निकालते हैं आपने उसमें, उस जूस में क्या क्या रहता है, बहुत सारी चीजें रहती है। मान लीजिए गन्ने का जूस है तो गन्ने के छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं उसमें, और भी चीजें हैं। तो हम क्या करते हैं, उस जूस को कई सारे स्टेप्स में ले जाते हैं, अलग अलग स्टेप्स में। जैसे पहले हम छानेंगे, छानने के बाद उसमें प्रिजर्वेटिव ऐड करेंगे कि ऐसा ना हो एक ही दो दिन में जूस खराब हो जाए, जब तक जूस ट्रांसपोर्ट ना हो जाए तब तक मतलब खराब ना हो, ऐसा हो। तो मतलब यही सारी चीजें ये हम डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग में करते हैं, ठीक है। एक मिनट रुक जाओ।
धूप आ रही है एक्चुअली। आखिरी टॉपिक है हमारा बायोरिएक्टर। बायोरिएक्टर क्या होता है? बेसिकली बड़ी बड़ी टंकियां होती हैं और इस टंकी में हम क्या कर सकते हैं, काफी कुछ कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। हंड्रेड से one thousand litre of culture can be process, लगभग सौ से एक हजार लीटर कल्चर हम प्रोसेस कर सकते हैं। कल्चर क्या है? जो हमने भर, भरा हुआ है उस टंकी में, बेसिकली वो कल्चर है, ठीक है। मान लीजिए उस टंकी में हमने एक बैक्टीरिया डाले हैं, वो बैक्टीरिया जो है वो एंजाइम प्रोड्यूस करते हैं, कोई उस एंजाइम को हमें यूज करना है, या कोई प्रोटीन प्रोड्यूस करते हैं, मान लेते हैं वो बैक्टीरिया कोई प्रोटीन प्रोड्यूस करते हैं, उस प्रोटीन को हमें चाहिए, उसी प्रोटीन की वजह से हमने बैक्टीरिया डाला है, ठीक है। तो हम क्या चाहेंगे, बैक्टीरिया पूरी अपने अच्छे से ग्रोथ करे, जितने अच्छे से जो बैक्टीरिया है वो ग्रोथ करेगा वो उतने अच्छे से हमें मतलब वो प्रोटीन देगा। जितना ज़्यादा बैक्टीरिया ग्रो करेगा उतना ज़्यादा प्रोटीन मिलेगा हमको। तो हम उसको बैक्टीरिया को बायोरिएक्टर में डाल देते हैं कल्चर के रूप में, और इसमें लगभग सौ से एक बार में एक, एक सौ से एक हज़ार लीटर तक के बैक्टीरिया कल्चर के रूप में हम उसमें डाल सकते हैं, ठीक है। मोस्ट कॉमन बायोरिएक्टर जो होते हैं स्टिल्ड टाइप के होते हैं। ये एक तरह का बायोरिएक्टर है, सिर्फ नाम याद रख लीजिएगा। जनरली जो फिगर है NCERT में दिया है लेकिन पूछा नहीं जाता जनरली, ठीक है। और स्टिर्ड टाइप के होते हैं, स्टिर मतलब होता है मिलाना, मिक्स करना, ठीक है। तो बायोरिएक्टर्स में to get optimum growth, optimum, optimum मतलब होता है मैक्सिमम ग्रोथ, जितनी ज्यादा हो सके बैक्टीरिया को ग्रो करना चाहिए, ठीक है। जितना ज्यादा वो ग्रो करेगा उतना ज्यादा हमें प्रोडक्ट मिलेगा। मान लीजिए हम कोई एंजाइम ढूंढ रहे हैं तो एंजाइम मिल पाएगा, प्रोटीन ढूंढ रहे हैं तो उस प्रोटीन को पा सकते हैं। जितना ज्यादा बैक्टीरिया ग्रो करेगा उतना ज्यादा, ठीक। तो to get optimum growth we can control pH, temperature, oxygen, amount of salt, substrate etcetera. अभी मैंने बताया कि बायोरिएक्टर जो है एक तरह की टंकी है जिसमें हम काफी कुछ कंट्रोल कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं हम पीएच कंट्रोल कर सकते हैं, टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं, ऑक्सीजन कंट्रोल कर सकते हैं, अमाउंट ऑफ सॉल्ट यानी सॉल्ट कितना है, सबस्ट्रेट कितना है, ये सारी चीजें हम कंट्रोल कर सकते हैं बायोरिएक्टर में, ठीक। जब तक हमें ऑप्टिमम ग्रोथ नहीं मिल जाती यानी मैक्सिमम बैक्टीरिया की ग्रोथ नहीं मिल जाती तब तक हम ये चीजें चेंज करते रहते हैं, ठीक। तो ये हो गया हमारा आखिरी टॉपिक जो था बायोरिएक्टर का। तो उम्मीद करते हैं आपको Mind map ये सारे समझ में आ गया होगा। ये तीसरा पेज था, ये दूसरा और ये हमारा पहला पेज था, ठीक है। धूप आ रही है एक्चुअली, अब आपको दिख रहा होगा, उम्मीद करते हैं। हाँ, तो ये हमारा पहला पेज हो गया। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर अच्छा लगा हो तो, ठीक है। बाकी pdf फ्री है और आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा pdf का एक दो दिन में, और आप pdf जाके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच। अगर कोई पॉइंट ना समझ में आया हो तो कमेंट कर दीजिएगा। और ये चैप्टर जो है समझने लायक है, काफ़ी ज़्यादा अच्छे से समझना चाहिए आपको, ठीक। अगर आपने एक भी बार नहीं पढ़ा इस चैप्टर को, डायरेक्ट अगर आप आके Mind map देख रहे हैं तो बहुत ही मुश्किल है। इस चैप्टर की कई सारे पॉइंट्स होंगे जो कि आपको नहीं समझ में आए होंगे या फिर प्रॉब्लम हो रही होगी, कम समझ में आए होंगे, कन्फ्यूजन हो रहा होगा। ये सारी चीज़ें तभी होंगी जब आपने एक को बार नहीं पढ़ी है। अगर आपने एक दो बार इस चैप्टर को डिटेल में पढ़ा है, अगर अपने कोचिंग में या क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जो भी टीचर होंगे उनसे, तो आपको इस चैप्टर में दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक। तो <clears throat> thank you very much for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।